हेलो एवरीवन, एक बार फिर से मैं पारस आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल Bhateja Classes में स्वागत करता हूं। आज हम 10th क्लास ICSE बोर्ड की फिजिक्स स्टार्ट करने वाले हैं, जिसमें आपके पास 15 से 20 मार्क्स का बुक वर्क आएगा। बुक वर्क में आपके पास फिलअप्स आ सकती हैं, एमसीक्यूज आ सकते हैं, ट्रू फॉल्स आ सकते हैं और मैच द कॉलम्स आ सकते हैं। आज से हम डिस्कस करेंगे वन बाय वन चैप्टर के साथ। तो मेरा फर्स्ट चैप्टर है जिसका नाम फोर्स है। तो आपके सामने स्क्रीन पर दिख रहा होगा, फिलिंग दी ब्लैंक्स करते हैं हम फोर्स चैप्टर की। तो मेरा फर्स्ट फिलअप क्या है, dash motion is one which take place along the straight line. कौन सा मोशन है जो स्ट्रेट लाइन में चलता है? हाँ जी, आप जल्दी कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए कौन सा मोशन है जो स्ट्रेट लाइन में फॉलो होता है या स्ट्रेट लाइन में चलता है। हाँ जी, तो उस मोशन का बेसिकली नाम क्या है जो स्ट्रेट लाइन में चलता है, आप लिख लीजिए, मोस्ट मोस्ट इम्पोर्टेंट है। उसका नाम क्या है? ट्रांसलेटरी मोशन। उसका नाम भाई क्या है, आप नोट कर लीजिए, ट्रांसलेटरी मोशन। तो फर्स्ट का आंसर क्या बन गया, ट्रांसलेटरी मोशन। चलते हैं next, second motion which one takes place about the axis of rotation. हाँ जी, ये भी आपको क्लास में करवाया है मैंने, एक्सिस ऑफ रोटेशन। हाँ जी, जो किसी एक्सिस पर चले। मान लीजिए ये मेरे पास एक पेन है, पेन के साथ मैंने क्या बांध लिया, थ्रेड बांध लिया। थ्रेड का एक सिरा मेरे पास बंधा हुआ है रस-, इस रोड से, थ्रेड का दूसरा एंड किससे बंधा हुआ है, एक <clears throat> स्टोन से। जब मैंने क्या किया, इसको ऐसे घुमाना स्टार्ट किया, ऐसे इसको मैंने इस तरह ऐसे घुमाना स्टार्ट किया, तो क्या बन गया ये सर्कुलर मोशन। तो इसका नाम बेसिकली क्या होगा, आप जल्दी लिखिए। सेकंड क्वेश्चन का राइट आंसर क्या बनेगा मेरे पास, रोटेशनल मोशन, रोटेशनल मोशन। ठीक है जी, रोटेशनल मोशन सेकंड का आंसर बन जाएगा। ठीक बात, ठीक है। तो थर्ड क्वेश्चन पर चलते हैं। Torque is defined as the product of magnitude of force and perpendicular distance from the dash of force. Third का जल्दी कमेंट कीजिए। <clears throat> वो बोल रहा है कि जो टॉर्क है, टॉर्क मतलब मूवमेंट ऑफ फोर्स, जो हेल्प करता है किसी बॉडी को दोनों साइड फोर्स लगाए परपेंडिकुलरली, तो वो क्या है, फोर्स इनटू डिस्टेंस। डिस्टेंस कौन सा, परपेंडिकुलर। तो किस में फोर्स लगाना है हमें, हाँ जी लिखिए, फोर्स कैसे लगाएंगे हम, Line of action, line of action इसका क्या बनेगा मेरे पास? राइट आंसर। क्लियर है? क्यों बनेगा बेसिकली? क्योंकि हम सभी को पता है, हम सभी को पता है हम कि कोई भी डोर खोलें, हम जब डोर खोलते हैं हमें परपेंडिकुलर फोर्स लगाना पड़ता है। वाटर की टैब है, इसको हम इस तरह से परपेंडिकुलर फोर्स लगाते हैं, एक फोर्स यहाँ पर लगता है, दूसरा यहाँ पर, तभी टैब ओपन होती है लाइक दिस। तो आप ये ध्यान रखेंगे, ठीक। हाँ जी, नेक्स्ट चलते हैं fourth question. In SI dash is measured in newton metre. Newton metre में हम क्या मेजर करते हैं? मैंने अभी आपको बोला टॉर्क क्या है, फोर्स इनटू डिस्टेंस। तो फोर्स में, फोर्स किस में मेजर होता है? न्यूटन में। डिस्टेंस किस में होता है? मीटर में। तो इसका फोर्थ का क्या बन गया? टॉर्क। लिख लीजिए टॉर्क, टॉर्क बन गया मेरा राइट आंसर, ठीक। Fifth question, in CGS torque is measured in dash. हाँ जी, तो हमने देखा कि टॉर्क हम कैसे मेजर करते हैं। अभी हमने देखा कि टॉर्क हम न्यूटन मीटर ऐसा यूनिट है। सीजीएस में न्यूटन को क्या लिखते हैं हम? डाइन। अभी ये भूत वाला डाइन नहीं है, ये सीजीएस यूनिट है किसका? फोर्स का। मीटर को सेंटीमीटर। तो मेरा फिफ्थ क्वेश्चन का यही आंसर बन गया, डाइन सेंटीमीटर। क्लियर? मूव करते हैं next question six. If a torque rotate a body in clockwise or anti-clockwise direction, it is taken as dash, and if it rotates in clockwise, it taken as dash. हाँ जी, जल्दी आप कमेंट कीजिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या बनने वाला है सिक्स्थ का। हाँ जी, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन होती है मेरे पास पॉजिटिव, आप सभी को पता है। एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन क्या है? ये क्या हो रहा है? हम्म, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन क्या है? पॉजिटिव। और क्लॉकवाइज डायरेक्शन क्या है मेरे पास? नेगेटिव। ठीक है, ये हो गया पॉजिटिव, दूसरा नेगेटिव। ठीक, अगला नेक्स्ट बात करेंगे। <coughs> हाँ जी, seventh question, equilibrium means things are in dash और आर स्टेबल। हाँ जी, इक्विलिब्रियम में स्टेट्स क्या होती हैं? या तो स्टेबल होती है या किस में होती हैं? बैलेंस में। बैलेंस भी एक तरह की स्टेबल स्टेट है। तो सेवन्थ का मेरा क्या बन गया आंसर? बैलेंस। नेक्स्ट बात करते हैं हम eighth question, two equal and dash forces acting along different line of action form a couple. Basically अगर मैं <coughs> यहाँ से फोर्स लगाऊं, दूसरी फोर्स मैं यहाँ से लगाऊं, तो ये दोनों फोर्स इक्वल होनी चाहिए और क्या होनी चाहिए? ऑपोजिट, उल्टी डायरेक्शन में, तभी तो वाटर टैप खुल सकती है। एक फोर्स यहाँ से लगे, दूसरी फोर्स यहाँ से लगे, दोनों क्या हों? इक्वल एंड ऑपोजिट। दोनों फोर्स क्या हों? इक्वल एंड ऑपोजिट। तो एट्थ का आंसर क्या बन गया मेरा? ऑपोजिट। ठीक, हाँ जी, चलते हैं next. Ninth question, principle of movement states sum of clockwise movement dash sum of anti clockwise movement. जल्दी बताइए, नॉर्मल सी बात है। क्लॉकवाइज मूवमेंट किसके इक्वल होगी? एंटी क्लॉकवाइज मूवमेंट की। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में बहुत बार देखने को मिल सकता है आपको। ठीक है, अभी इसके बाद आपके पास एमसीक्यूज भी आएंगे, हम साथ के साथ डिस्कस करेंगे। ठीक है, चलिए डिस्कस करते हैं। टेंथ है, centre of gravity of a body is a point where dash the whole of the body act. हाँ जी, सेंटर ऑफ ग्रेविटी वो बॉडी है, यहाँ उस बॉडी का क्या एक्ट करेगा? वेट एक्ट करेगा। वेट क्लियर है? <clears throat> कोई भी मेरे पास बॉडी है, उसका सेंटर में सारी बॉडी का क्या एक्ट करेगा भाई? वेट एक्ट करेगा। क्लियर बात यहाँ तक। अब हम मूव करते हैं नेक्स्ट एमसीक्यूज के बारे में। साथ साथ आप कमेंट में कमेंट कर सकते हैं कि राइट आंसर क्या बनने वाला है। ठीक है भाई, फर्स्ट मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है।
Movement of a force about the axis depends. Movement of force किसी एक्सिस में अगर मूव करता है तो वो किस चीज़ पर डिपेंड करेगा? हाँ जी, only on the distance of force पे, सिर्फ फोर्स के मैग्नीट्यूड में कि हम फोर्स कितना लगा रहे हैं, फोर्स और डिस्टेंस दोनों पे जो हम लगा रहे हैं, या फिर फोर्स और परपेंडिकुलर डिस्टेंस में। अभी हमने डिस्कस किया था, अभी हमने डिस्कस किया था कि जब भी मूवमेंट ऑफ फोर्स की बात आती है, मतलब जो फोर्स एक्सिस के अराउंड लगाया जाए वो हमेशा क्या होगा, परपेंडिकुलर होगा। फोर्स लगा है, मूवमेंट ऑफ फोर्स होता क्या है, बेसिकली टॉर्क ही होता है। मूवमेंट ऑफ फोर्स बेसिकली होता क्या है, टॉर्क होता है, जो डिस्टेंस परपेंडिकुलर हो। ठीक है, अगला सेकंड क्वेश्चन। हाँ जी, जिसको आता है वो साथ साथ कमेंट में कमेंट कर सकता है, कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं है। हाँ जी, SI unit of moment of force again आ गया, अभी हमने किया है। इसका आंसर क्या बनेगा भाई, न्यूटन मीटर। क्यों? मोमेंट ऑफ फोर्स होता क्या है भाई, टॉर्क होता है, जो किसके इक्वल होता है, फोर्स इनटू डिस्टेंस की। एस डिस्टेंस ले लो, या फिर आप अगर एस नहीं लेना चाहते तो आप फोर्स इनटू स्मॉल डी भी लिख सकते हो। थर्ड क्वेश्चन, हाँ जी, the appliance which work on the principle of movement is, वो कौन सा अप्लायंस है जो वर्क करता है प्रिंसिपल ऑफ मूवमेंट पर? जल्दी कमेंट कीजिए। क्या स्प्रिंग बैलेंस आएगा या बीम बैलेंस आएगा, पेंडुलम क्लॉक आएगा या फिर बैलेंस व्हील आएगा? हाँ जी, जल्दी कमेंट कीजिए। ए बी सी डी क्या बनेगा? फर्स्ट ऑप्शन है स्प्रिंग बैलेंस, सेकंड है बैलेंस व्हील, थर्ड है पेंडुलम क्लॉक, फोर्थ है बैलेंस व्हील। <clears throat> हाँ जी, सॉरी बीम बैलेंस। तो इसका राइट आंसर जो बनेगा ये होगा बीम बैलेंस। बीम बैलेंस मतलब जिसमें बैलेंस प्रॉपर हो। झूला झूलते हैं हम, एक पर्सन यहाँ पर बैठता है, दूसरा पर्सन यहाँ पर बैठता है। अगर एक फोर्स नीचे को लगा रहा है तो दूसरा फोर्स नीचे से ऊपर लगाएगा अगली बारी में। क्लियर है? ओके गुड। अगला fourth question, in order to rotate a body we need to apply. किसी बॉडी को रोटेट करने के लिए हमें क्या अप्लाई करना पड़ेगा?
रोटेट करना है बॉडी, मतलब रोटेशनल मोशन की बात कर रहा है वो। रोटेशनल मोशन, इक्वल फोर्स लगाए ऑपोजिट डायरेक्शन में, स्मॉल फोर्स लगाएँ सेंटर से, ये तो गलत ही दिख रहा, दिख रहा है। इक्वल फोर्स लगाएँ सेम डायरेक्शन से, सेम डायरेक्शन से फोर्स लगाने से बॉडी रोटेट थोड़ी होगी। लार्ज फोर्स लगाएँ पॉइंट से, नहीं भाई। तो इसका सही ऑप्शन क्या बनेगा? फर्स्ट ऑप्शन क्यों बनेगा भाई? फर्स्ट ही क्यों बनेगा? क्योंकि इक्वल फोर्स लगाने से दोनों एंड्स पर ऑपोजिट डायरेक्शन से तभी कोई ना कोई बॉडी रोटेट हो सकती है। एग्जाम्पल के तौर पर मान लो ये मेरे पास आयरन की रोड है, अगर मैं दोनों साइड से फोर्स लगाऊं, डायरेक्शन सेम रखूं, तो ये बॉडी आगे जाएगी, रोटेट नहीं करेगी। अगर मैं इसी बॉडी को एक ऊपर से फोर्स लगाऊं, एक नीचे से फोर्स लगाऊं, तभी ये बॉडी क्या करेगी, इस तरह रोटेट करनी स्टार्ट कर देगी। ठीक बात। अगला फिफ्थ क्वेश्चन पर चलते हैं हम। आई होप आपको ऑप्शंस विजिबल होगी। ठीक है, हाँ जी। क्वेश्चन है, if two unequal force applied at the two ends of the opposite direction then, अगर दो फोर्सेस ऑपोजिट डायरेक्शन में लगाई जाएँ तो इसका क्या परिणाम होगा, इसका क्या परिणाम होगा? अभी बात की है हमें, बॉडी रोटेट नहीं होगी, गलत। बॉडी आगे जाएगी, गलत। रोटेट होगी, सही है। फॉरवर्ड जाएगी, नहीं। अभी मैंने बात की कि अगर मैं दो ऑपोजिट डायरेक्शन से उस बॉडी पर फोर्स लगाऊंगा तो वो बॉडी क्या होगी, इस तरह वो क्या करना स्टार्ट कर देगी, रोटेट करेगी, आगे थोड़ी बढ़ेगी, बॉडी तो वहीं रहेगी, इसका सेंटर जहां पर है बॉडी वहीं पर अटकी रहेगी। Sixth question, glass tumbler rest on a table when slightly tilted its centre of gravity will dash. हाँ जी, मेरे पास एक ग्लास टम्बलर है जो टेबल पर पड़ा है, रेस्ट पे है। जब हम उसे थोड़ा सा टेढ़ा कर देंगे टेबल को, उसकी सेंटर ऑफ ग्रेविटी क्या होगी, बढ़ेगी, रिमेन्स अनचेंज या डिक्रीज होगी या डिस्प्लेस होगी हॉरिजॉन्टली, बताएं जल्दी से। हाँ जी, ग्लास टम्बलर जो टेबल के ऊपर प्लेस है, जब हम उसको स्लाइटली टिल्ट करेंगे, थोड़ा सा टेढ़ा करेंगे, तो सेंटर ऑफ ग्रेविटी क्या होगी, राइज होगी, इंक्रीज होगी। ठीक है, ओके गुड। तो आज की क्लास का लास्ट क्वेश्चन है मेरे पास, जल्दी से आप कमेंट कर सकते हैं जिसको आता है। When climbing up a hill a man should, जब कोई इंसान ऊपर चढ़ता है तो वो क्या फील करता है? आगे को झुकता है, पीछे को झुकता है, सीधा खड़ा रहता है, या फिर फीट पैरों के बल थोड़ा सा टेढ़ा होकर चलता है? हाँ जी, जल्दी कमेंट कीजिए। जब हम पहाड़ के ऊपर चलते हैं तो कोई भी पर्सन कैसे होकर चलता है भाई? आगे फॉरवर्ड होकर चढ़ता है। क्यों? मान लो ये मेरे पास बहुत सारी पहाड़ी है, कोई पर्सन ऊपर जाएगा तो वो थोड़ा सा आगे होकर चलेगा। क्यों? सीधा खड़ा होगा, नीचे आएगा, पीछे को नहीं झुक सकता, इसी वजह से वो पर्सन थोड़ा सा आगे होकर चलेगा। I hope आप सभी को वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और जिसने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को सब्सक्राइब कर दे। Thank you very much.